सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा नौवीं की Hindi व्याकरण की पाठ्य पुस्तक सरस Hindi व्याकरण भाग नौ एवं दस की पृष्ठ संख्या दो सौ इक्यावन पर दिए पर्यायवाची शब्द का अध्ययन करेंगे। यह कार्य आपको 12 अप्रैल 2021 को भेजा जा रहा है। यह आवाज़ कल्पना शर्मा की है। बच्चों, आप सभी अपनी अपनी व्याकरण की पुस्तक की पृष्ठ संख्या दो सौ इक्यावन खोलकर बैठ जाएँ एवं अपनी अपनी व्याकरण की उत्तर पुस्तिका भी निकाल लें और पढ़ने के लिए तैयार हो जाएँ। पाठ के बीच-बीच में आपसे कुछ प्रश्न भी पूछे जाएँगे। उन प्रश्नों को सुनकर आप अपनी ऑडियो को तीन मिनट के लिए विराम देंगे एवं पूछे गए प्रश्नों के उत्तर अपनी-अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। आशा करती हूँ कि अब आप पढ़ने के लिए पूरी तरह से तैयार हो गए हैं। बच्चों, पर्यायवाची शब्द आप अपनी पिछली कक्षाओं से करते आ रहे हैं, अतः इस विषय की आपको थोड़ी बहुत जानकारी तो होगी। आइए एक बार फिर से इस विषय को जानकर अपने ज्ञान को बढ़ाते हैं। पर्यायवाची शब्द दो शब्दों के मेल से बना है। पर्याय का अर्थ है समान एवं वाची का अर्थ है बोले जाने वाले। वे शब्द जो भिन्न होते हुए भी किसी एक अर्थ को स्पष्ट करते हैं, पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। इन्हें समानार्थी या समानार्थक शब्द भी कहा जाता है। जैसे वन के पर्यायवाची शब्द हैं जंगल, कानन, अरण्य, विपिन आदि। पर्यायवाची शब्दों के अर्थ में सूक्ष्म अंतर होता है। पर्यायवाची शब्दों का एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग करते समय सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि संदर्भ के अनुसार इनके अर्थ में सूक्ष्म भिन्नता हो सकती है। उदाहरण स्वरूप, मोहन हरिद्वार से गंगा पानी लाया। इस वाक्य में पानी के स्थान पर जल का प्रयोग होना चाहिए, क्योंकि जल को पवित्र माना जाता है। अतः प्रत्येक स्थिति में इनका प्रयोग एक दूसरे के स्थान पर नहीं किया जा सकता। बच्चों, अब आपकी पुस्तक पर दिए गए पर्यायवाची शब्दों को पढ़ेंगे। आप सभी ध्यान से सुनेंगे एवं इन्हें मेरे पीछे ऊँचे स्वर में दोहराएँगे। पहला शब्द है अंक और इसके पर्यायवाची शब्द हैं गोद, आलिंगन। आगे है अंग। अंग के पर्यायवाची हैं तन, गात, कलेवर, शरीर। अगला शब्द है अनार और इसके पर्यायवाची हैं शुवादिन, राम बीज, शुक प्रिय, रक्त बीज, मधु बीज। अगला शब्द है अंधकार और इसके पर्याय हैं अंधेरा, तिमिर, ध्वांत, तम।
अवनति। अवनति शब्द के पर्याय हैं गिरावट, पतन, अधोगति। अरण्य, कानन, वन, निविड़, जंगल, अरण्य। अंतःपुर, हरमखाना, जनानखाना, रनिवास। अग्नि। अग्नि शब्द के पर्यायवाची हैं अनल, पावक, ज्वाला, आग, वहनी। अमृत। अमृत शब्द के पर्यायवाची हैं पीयूष, सुधा, अमी, सोम। अहंकार, अभिमान, दर्प, दंभ, मान, घमंड। अज्ञ। अज्ञ शब्द के पर्यायवाची हैं मूर्ख, नासमझ, अज्ञानी, अनजान। आगे है अतिथि। अतिथि के पर्यायवाची हैं मेहमान, पाहुना, आगंतुक, अभ्यागत। अगला है अनुपम और इसके पर्यायवाची हैं अतुलनीय, निरुपम, अतुल्य, अनोखा। अगला शब्द है अश्व और इसके पर्यायवाची हैं घोड़ा, घोटक, हय, तुरंग, वाजी। आगे है अन्य और इसके पर्यायवाची हैं भिन्न, दूसरा और। अधम। अधम के पर्यायवाची शब्द हैं पतित, भ्रष्ट, निकृष्ट, नीच। आगे दिया गया है अनुचर और अनुचर के पर्यायवाची हैं सेवक, दास, नौकर, परिचारक, भृत्य। अगला शब्द है अपमान और इसके पर्यायवाची हैं निरादर, अनादर, तिरस्कार।
आकाश, अंबर, व्योम, गगन, नभ, आसमान। आंख। आंख शब्द के पर्यायवाची हैं नेत्र, नयन, लोचन, दृग, चक्षु। आनंद। आनंद शब्द के पर्यायवाची हैं हर्ष, मोद, प्रसन्नता, उल्लास। आगे है आज्ञा और इसके पर्यायवाची हैं आदेश, निदेश, निर्देश। आख्यान। आख्यान के पर्यायवाची हैं कथा, कहानी, किस्सा, वृतांत, वर्णन। आगे दिया गया है आभूषण। आभूषण के पर्यायवाची हैं भूषण, अलंकार, मंडन, आभरण। आत्मा, जीव, क्षेत्रज्ञ, चैतन्य। बच्चों, अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगी। प्रश्न सुनकर आप तीन मिनट के लिए विराम लेंगे और उन प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। प्रश्न एक, पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं? प्रश्न दो, गिरावट, पतन, अधोगति किस शब्द के पर्यायवाची शब्द हैं? प्रश्न तीन, निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित शब्दों के स्थान पर कोई अन्य सही पर्यायवाची शब्द लिखकर वाक्य बनाएं। क, रात के अंधकार में सबको भय लगता है। रेखांकित शब्द है अंधकार। ख, तुम्हें मेरी आज्ञा माननी पड़ेगी। रेखांकित शब्द है आज्ञा।
प्रश्न चार, भूषण, अलंकार, मंडन, आभरण और अहंकार में से कौन सा शब्द आभूषण का पर्यायवाची नहीं है? बच्चों, उत्तर लिखने के लिए दिया गया समय अब समाप्त हो चुका है। आशा है कि आपने उपर्युक्त प्रश्नों के उत्तर लिख लिए होंगे। अब मैं आपको उन्हीं प्रश्नों के उत्तर बताऊँगी जो इस प्रकार हैं। उत्तर एक, जो शब्द अर्थ की दृष्टि से समान होते हैं, उन्हें पर्यायवाची, समानार्थी या समानार्थक शब्द कहते हैं। उत्तर दो, गिरावट, पतन, अधोगति, अवनति शब्द के पर्यायवाची शब्द हैं। उत्तर तीन, क, रात के तिमिर में सबको भय लगता है। ख, तुम्हें मेरा आदेश मानना पड़ेगा। उत्तर चार, भूषण, अलंकार, मंडन, आभरण और अहंकार में से अहंकार शब्द आभूषण शब्द का पर्यायवाची नहीं है। बच्चों, अब हम आगे के पर्यायवाची शब्दों को भी पढ़ेंगे। इन शब्दों को भी आप मेरे पीछे ऊँचे स्वर में दोहराएँगे। आम आम शब्द के पर्यायवाची हैं आम्र, कमल वल्लभ, सहकार, रसाल, पिकबंधु। अगला शब्द है आँसू और इसके पर्यायवाची हैं अश्रु, नेत्रजल, नेत्रांबु।
इच्छा। इच्छा शब्द के पर्यायवाची हैं अभिलाषा, लालसा, चाह, मनोरथ, स्पृहा। इंद्र। इंद्र शब्द के पर्यायवाची हैं देवराज, सुरेंद्र, सुरपति, देवेंद्र, सुरेश। अगला शब्द है ईश्वर और इसके पर्यायवाची हैं ईश, प्रभु, जगदीश, परमेश्वर, परमात्मा। इंद्राणी। इंद्राणी शब्द के पर्यायवाची हैं इंदिरा, इंद्री, इंद्रवधु, शची। अगला शब्द है इंद्रपुरी और इसके पर्यायवाची हैं देवपुरी, देवलोक, स्वर्ग, अमरावती, अलकापुरी। अगला शब्द है इति और इसके पर्यायवाची हैं अंत, समाप्ति। उचित। उचित शब्द के पर्यायवाची हैं समीचीन, योग्य, उपयुक्त। आगे देखिए उजाला और उजाला के पर्यायवाची हैं रोशनी, प्रकाश, प्रभा, दीप्ति, आलोक। आगे है उन्नति और इसके पर्यायवाची हैं विकास, उत्थान, अभ्युदय। उत्तम। उत्तम शब्द के पर्यायवाची हैं श्रेष्ठ, उत्कृष्ट, मुख्य, प्रधान। अगला शब्द है उद्देश्य और इसके पर्यायवाची हैं लक्ष्य, ध्येय, तात्पर्य, इष्ट, मकसद। आगे है उपवन। उपवन शब्द के पर्यायवाची हैं उद्यान, वाटिका, बाग, बगीचा, फुलवारी। इसी प्रकार आगे है उपाय और उपाय के पर्यायवाची हैं रीति, युक्ति, साधन। अगला शब्द है उदर और इसके पर्यायवाची हैं पेट, जठर।
उदार। उदार शब्द के पर्यायवाची हैं दानी, महान, असंकीर्ण। अगला शब्द है कमल। कमल के पर्यायवाची हैं अंबुज, जलज, सरोज, राजीव, नलिन, अब्ज, पंकज। आगे है कपट। कपट शब्द के पर्यायवाची हैं छल, वंचना, धोखा। किनारा। किनारा शब्द के पर्यायवाची हैं तट, तीर, कूल, कगार। अगला शब्द है किरण। किरण शब्द के पर्यायवाची हैं रश्मि, अंशु, मरीचि और कर। इसी प्रकार आगे है कृपा। कृपा शब्द के पर्यायवाची हैं अनुग्रह, अनुकंपा, दया, करुणा। आगे है कोयल। कोयल के पर्यायवाची हैं पिक, कोकिल, वनप्रिय, वसंत दूत और श्यामा। अगला शब्द है कपड़ा। कपड़ा के पर्यायवाची हैं वस्त्र, अंबर, वसन, चीर, पट। आगे है कल्प वृक्ष। कल्प वृक्ष के पर्यायवाची हैं कल्पतरु, सुरतरु, कल्पद्रुम और देव वृक्ष। बच्चों, अब मैं आपसे फिर कुछ प्रश्न पूछूँगी। निम्नलिखित प्रश्न उपर्युक्त पर्यायवाची शब्दों पर ही आधारित होंगे। प्रश्न सुनकर आप तीन मिनट के लिए अपनी ऑडियो को रोककर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। प्रश्न एक, उद्देश्य एवं इच्छा शब्द के तीन तीन पर्यायवाची शब्द लिखिए। प्रश्न दो, अनुग्रह, अनुकंपा, दया एवं करुणा किस शब्द के पर्यायवाची हैं?
प्रश्न तीन, निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित शब्दों के स्थान पर कोई अन्य सही पर्यायवाची शब्द लिखकर वाक्य बनाएँ। क, ईश्वर की आराधना करो। ख, भारत उन्नति की ओर बढ़ रहा है। बच्चों, विराम की अवधि अब समाप्त हो चुकी है। आशा है कि आपने उपर्युक्त प्रश्नों के उत्तर लिख लिए होंगे। पूछे गए प्रश्नों के उत्तर इस प्रकार हैं। उत्तर एक, उद्देश्य शब्द के पर्यायवाची हैं लक्ष्य, ध्येय, तात्पर्य। इसी प्रकार इच्छा शब्द के पर्यायवाची हैं चाह, अभिलाषा, मनोरथ आदि। उत्तर दो, अनुग्रह, अनुकंपा, दया एवं करुणा कृपा शब्द के पर्यायवाची हैं। उत्तर तीन, क, प्रभु की आराधना करो। ख, भारत विकास की ओर बढ़ रहा है। बच्चों, आज हमने अंक से कल्प वृक्ष तक पर्यायवाची शब्दों को पढ़ा है। आशा करती हूँ कि आपने इन्हें ध्यान पूर्वक सुना होगा एवं मेरे पीछे दोहराया भी होगा। आप सभी इन पर्यायवाची शब्दों को पुनः दो तीन बार अवश्य दोहराएँगे। अब मैं आपको गृह कार्य दे रही हूँ। इस कार्य को आप सभी अपनी अपनी व्याकरण की उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। गृह कार्य, सभी छात्र अपनी अपनी व्याकरण की पुस्तक सरस Hindi व्याकरण भाग नौ एवं दस की पृष्ठ संख्या दो सौ इक्यावन पर दिए पर्यायवाची शब्द अंक से लेकर कल्प वृक्ष तक दो तीन बार पढ़ेंगे एवं इन्हें अपनी अपनी व्याकरण की उत्तर पुस्तिका में भी लिखेंगे। इस कार्य को आप सुंदर लिखाई में करेंगे एवं इन्हें याद भी करेंगे। Hindi विषय पढ़ने वाले सभी छात्रों का इस कार्य को करना अनिवार्य है। धन्यवाद।